Good evening, good morning, good afternoon, सभी का स्वागत है aoc की पोस्ट मार्केट एनालिसिस वीडियो में। तो चलिए आज देखेंगे हम लोग निफ्टी को 9:30 से शुरू करेंगे। पहले तो चलते हैं निफ्टी को सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे निफ्टी सेलेक्टेड है। अब ये मत पूछिएगा कि लास्ट में गिरा क्यों, ये लास्ट में इतना गिरा क्यों, ये इतना क्यों, पता नहीं। 2:30 के बाद हम लोग देखते ही नहीं है, 2:30 के बाद देखते ही नहीं है। सेलिंग हुई है और जहां से शुरू हुआ था उससे भी नीचे लाके छोड़ दिया इसको। जो भी इंट्राडे में गेन था ऑल गॉन फॉर नथिंग। ठीक है जी, तो हम लोग क्या करेंगे, पहले रिप्ले मोड ऑन करेंगे। रिप्ले में करते हैं सेलेक्ट बार, यहाँ पे पुराने लाइंस को डिलीट करेंगे, नए लाइन फिर से दोबारा बनाएंगे, रिमूव हो गया। निफ्टी में के बैक टेस्टर में चलते हैं। बैक टेस्टर यहाँ पे निफ्टी सेलेक्ट कर लेंगे। 21 के एक्सपायरी डेट है 19 नवंबर और टाइम रहेगा 9:30। 9:30 ए एम पे क्या क्या डाटा दिख रहा है पहले उसको देखने की कोशिश करते हैं कि ऐसा क्या चल रहा है। मार्केट 209 पॉइंट ऊपर है, ये ऑलरेडी 209 पॉइंट अप चल रहा है, 209 पॉइंट अप चल रहा है। गैप अप ओपन हुआ था, वहां से कंटिन्यू करा है इसने। इन दोनों को देखने की कोशिश करते हैं कि अभी तक के शिफ्टिंग के बारे में aoc क्या कहता है। तो ये बोलता है बॉटम से टॉप पे गया है, shifted from bottom, shifted from bottom. इतने से देखने से हमको क्या पता चल गया कि आज कुछ भी हो जाए पुट नहीं लेंगे अभी, जब तक ये सिचुएशन बना हुआ है पुट नहीं लेंगे, कॉल लेंगे। तो कॉल लेने के लिए क्या क्या होगा, सपोर्ट यहाँ शिफ्ट हो गया, सेफेस्ट बॉटम क्या हो गया 600 का, रेजिस्टेंस कहाँ पे शिफ्ट हुआ है 650 पे। तो हम लोग 600 के सपोर्ट से और थोड़ा सा अगर रिस्क लेना है तो 650 के सपोर्ट से, ये दो लेवल बन रहे हैं। 550 का सपोर्ट, 500 का सपोर्ट आने वाला है नहीं अभी, अभी का जो डाटा दिख रहा है उसके हिसाब से आने वाला है नहीं। थोड़ी सी वीकनेस बन सकती है यहाँ पे 700 पे रेजिस्टेंस की, रेजिस्टेंस की वीकनेस 700 पे बन सकती है। यहाँ पे वॉल्यूम एंड ओआई की परसेंटेज है, ओआई चेंज तो अपने आप में ही कमजोर है, कहीं पे भी बैठ नहीं पा रहा है। सपोर्ट साइड में अभी तो कुछ खास प्रेशर नहीं है, अगर ये प्रेशर है तो हम लोग 650 के रेजिस्टेंस या 700 के सपोर्ट से भी ट्राई कर सकते हैं, अगर ऐसा होता है तो फ्यूचर में। अभी के लिए बॉटम क्या दिख रहा है 574 का, पहला लाइन हमारा कौन सा रहेगा 574, 574 ये लाइन रहा। 23, 623 का दूसरा लाइन, 623 दूसरा लाइन। अभी के सिचुएशन में मार्केट मैक्सिमम कहाँ जा सकती है 650 के रेजिस्टेंस, 650 के रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या आ रही है सेवन सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फोर। तो ये तीन लाइन आ गए। अभी के लिए ये तीन लाइन दिख रहा है, ऊपर जाके आगे और देखेंगे तो हम लोग ड्रॉ करेंगे। थोड़ा सा क्या करते हैं नाइन फोर नाइन थर्टी टू तक एवरेज एडजस्ट होते हैं, उसको देख लेते हैं। 924, 574 सब वही आ रहे हैं। ठीक है जी, अब 9:30 तक चलते हैं, कैंडल को लेके चलते हैं वहाँ पे। 927 की कैंडल है, 9:30 की भी कैंडल नहीं है, वो ऊपर क्लोज हुआ है, बुलिश दिख रहा है, लेकिन 9:30 के बाद ही हम लोग एक्शन लेते हैं, तो अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। क्या यहाँ से पुट बनता था? पहला क्वेश्चन, क्या यहाँ से पुट बना सकते थे? ये कैंडल पे क्या पुट बना सकते थे? बिल्कुल रेजिस्टेंस पे है, 650 के रेजिस्टेंस पे है। मार्केट में दोनों तरफ से सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस दोनों बॉटम से शिफ्ट हुआ है, तो पुट तो नहीं बनाना चाहिए।
अगर बनाना भी है तो 700 के रेजिस्टेंस से ट्राई करते हैं, लेकिन अगर ये स्ट्रांग रहा तो कर सकते हैं। एडवांस प्लेयर जो भी हैं, जो AOC के एडवांस प्लेयर हैं वो कर सकते हैं, जिनके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो चुका है। अभी के लिए हम लोग क्या करेंगे, 600 का रेजिस्टेंस कितना स्ट्रांग है बैक टेस्टिंग में ये तो कर सकते हैं। हालांकि आज पुट किसी ने लिया नहीं था 2 बजे तक। पहली बात 700 का स्ट्राइक प्राइस देखेंगे क्या है, बुलिश है, खत्म, पुट का ट्रेड नहीं बनेगा। 933 का डाटा, 933 के डाटा पे क्या दिख रहा है, 700 का रेजिस्ट, 700 की स्ट्राइक प्राइस बुलिश है, मार्केट 700 से थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है और यहाँ पे 700 पे वीकनेस आ गई, तो मार्केट 700 के रेजिस्टेंस तक जा सकता है। ये हमारे लिए पहला रिस्की कॉल का ट्रेड बन सकता है। रिस्की क्यों? क्योंकि <coughs> 75% ही है। 725 का लेवल आ रहा है, हमने ड्रॉ कर लिया। कौन सी कैंडल है? ये कैंडल है 933 को, जिसकी 936 को क्लोजिंग होती है। 936 के आसपास की डाटा ये बता रहा है कि हाँ ये जा सकता है। रेजिस्टेंस टॉप पे वीकनेस दिखा रहा है, सपोर्ट नीचे से शिफ्ट हुआ, रेजिस्टेंस ऑलरेडी शिफ्ट होने के बाद दोबारा से 700 पे वीकनेस दिखा रहा है, तो 700 के सपोर्ट से भी ट्राई कर सकते हैं। रिस्की है, ये शिफ्ट हो गया तो सेफ हो जाएगा, अभी रिस्की है। रिस्क कम करने के लिए क्या करेंगे, 650 का स्ट्राइक प्राइस देखेंगे, वो बुलिश होना चाहिए, जो कि यहाँ पे है, ये भी बुलिश है। तो हमारे लिए पहला ट्रेड बनता है कॉल का, काफी रिस्की है। और रिस्की ट्रेड करने का तरीका क्या है मैं बता दूं। अगर आपको लग रहा है कि ये ट्रेड रिस्की है, यहाँ से जा सकती है, तो आपके लिए सेफ ट्रेड तो ये बन रहा था ना, ये वाला लेवल। तो यहाँ पे क्या करेंगे, अगर मैं 4 लॉट करता हूँ तो एक लॉट यहाँ पे डाल दिया, 3 लॉट के लिए यहाँ पे प्लेस पे सेव करके रखेंगे अमाउंट की आया नीचे गलती से, तो 3 लॉट। अगर ऊपर चला गया तो एक लॉट में तो एटलीस्ट प्रॉफिट लूंगा। ये हमारे लिए पहला लेवल पे ही है, तो ये पहला कॉल का ट्रेड बनता है। 20 पॉइंट्स का एसएल। आगे कैंडल प्ले करते हैं। देखिए जिन्होंने नहीं लिया था उनको दोबारा मौका भी मिल रहा है। पहले यहाँ से कैंडल 942 पे देखेंगे डाटा, 942 पे 86% हो गया। ये टोटली इनवाइट कर रहा है हमको कॉल के ट्रेड लेने के लिए। कॉल का ट्रेड लिए, नीचे ऐसे ला रहा है, कहाँ गया? तो यहाँ पे जिन्होंने नहीं लिया था उनके लिए मौका था, यहाँ एंट्री कर सकते थे। टारगेट आधा गया तो उसके लिए भी मेथड क्या है कि आप कॉस्ट टू कॉस्ट ऐसे लगा दो। हम लोगों ने क्या सोच रखा है कि ये तो मेरा आधा अधूरा एंट्री है, प्रॉपर एंट्री यहाँ बनेगा, तो अगर यहाँ आई तो ये टारगेट तक जाएगी। यहाँ पे बचा के रखा था तो एसएल यहाँ पे नहीं ले रहे हम लोग। चाहो तो यहाँ पे एसएल लेके दोबारा से इनिशिएट कर सकते हो, लेकिन प्लान ही क्या था कि ये इसको मैं यहाँ पे एंट्री करूंगा, यहाँ अगर नीचे मिला कहाँ पे तो 624 पे तो प्रॉपर एंट्री करूंगा। मार्केट काफी बुलिश दिख रहा है, पुट के ट्रेड में तो करना ही नहीं है, कॉल का ही ट्रेड बनता है। एक छोटे मोटे स्पाइक आ सकते हैं डराने के लिए। ठीक है, आगे चलते हैं। डाटा कुछ चेंज हुआ नहीं था, डाटा वहीं पे बैठा हुआ है। अब देखते हैं यहाँ पे दोबारा अगर किसी ने ऐसे ले लिया उनके लिए मौका है क्या। 957 पे, 957 शिफ्टिंग ही हो गई लगभग 99.9%। अब तो जैसा भी हो कर लो एंट्री, यहाँ पे तो जबरदस्त एंट्री बननी चाहिए इस लेवल पे, यहाँ तो बननी चाहिए थी अगर किसी ने पहले से नहीं ले रखा है तो। अब आगे चलते हैं। ये हमारा टारगेट बुक होता है। यहाँ पे टारगेट बुक हुआ कितने बजे, तो दस बज के चौबीस मिनट पे। दस बज के चौबीस मिनट के बाद का डाटा देखते हैं। दस बज के चौबीस मिनट में सात सौ पे रेजिस्टेंस शिफ्ट हो गया, सपोर्ट भी 700 पे आ रहा है। यहाँ पे क्या हुआ, 700 पे रेजिस्टेंस ऑलरेडी शिफ्ट हो चुका है, वो टॉप में और वीकनेस बना सकता है। सिर्फ वॉल्यूम का रेजिस्टेंस बचा है, 61%, 67% यहाँ पे चल रहा है, 54% यहाँ पे चल रहा है, तो ये फर्दर अपसाइड में भी वीकनेस बना सकता है। 700 पे सपोर्ट आ रहा है, O I change 92%, volume 83%। अब हमको क्या करना है, 700 के सपोर्ट का इंतजार करना है। मार्केट जाने को जा सकती है अगर ये परसेंटेज काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं तो, लेकिन ये बढ़ नहीं रहा है, इसलिए मार्केट ऊपर जाए कोई दिक्कत नहीं है, नीचे आएगी तो कॉल का ट्रेड करेंगे। यहाँ पे अभी कोई ट्रेड बनता नहीं, फिर भी 750 का रेजिस्टेंस लगा लेते हैं, 776 यहाँ तक मार्केट देखने को मिल सकता है डबल शिफ्टिंग के कारण। क्या यहाँ पे कुछ डाटा चेंज हुआ है, क्या हम लोग यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं? 1039 को देखेंगे डाटा, 1039 पे सपोर्ट प्रेशर कर रहा है अभी भी, रेजिस्टेंस टॉप पे वीकनेस बनाने की कोशिश कर रहा है। ये प्रॉब्लम काफ़ी अच्छा खासा इंक्रीज हुआ है, तो रिस्क चाहें तो ले सकते हैं आप। 700 का स्ट्राइक प्राइस पहला प्रायोरिटी, 700 का स्ट्राइक प्राइस जो कि बुलिश है, काफ़ी बुलिश है। 700 का स्ट्राइक प्राइस काफ़ी बुलिश है, तो यहाँ पे एक कैलकुलेटेड रिस्क फिर से, ये काफ़ी रिस्की है इनफैक्ट, क्योंकि जहाँ रेजिस्टेंस है वहीं से ले रहे हैं। ये अभी तक 71% ही है, लेकिन काफ़ी इंक्रीजिंग है, तो यहाँ से एक पुट का ट्रेड किया जा सकता है। वही है, रिस्की ट्रेड में <coughs> थोड़ा सा मैनेज करना पड़ता है क्वांटिटी। यहाँ पुट कॉल का ट्रेड इसके आसपास एग्जीक्यूट होगा, 30 पॉइंट, 25 पॉइंट, 20 पॉइंट्स का एसएल रहेगा हमारा। तो एग्जैक्टली यहाँ पे ट्रिगर हो रहा है, लेकिन प्लान क्या है, नीचे आया तो एवरेजिंग करेंगे। अब आगे देखते हैं प्रॉपर नीचे आता है या नहीं। पूरा लेवल पे नीचे आया नहीं, ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, ऊपर क्लोज दिया है। अगर यहाँ पे किसी ने ऐसे ले लिया था तो क्या यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं? तो ग्यारह बज के छः मिनट एंट्री करने का कंडीशन क्या होगा? एंट्री करने का कंडीशन होगा कि इस रेजिस्टेंस पे वीकनेस चाहिए, सपोर्ट का प्रेशर तो ऑलरेडी है, वो प्रेशर कम नहीं होना चाहिए। तो टाइम है eleven six, eleven six, seventy percent, ये थोड़ा सा परसेंटेज कम हुआ है, लेकिन अभी भी इंक्रीजिंग ही है, थोड़ा सा एक परसेंट कम हुआ है। सपोर्ट पर शिफ्ट हो चुका है। 700 वाला स्ट्राइक प्राइस देखते हैं क्या वो बुलिश होने लगा है, सॉरी बेरिश होने लगा है। तो यहाँ पे दिख रहा है थोड़ा सा बेरिश, ये थोड़ा सा बेरिश होने लगा है। अब यहाँ पे अगर ऐसे ले लिया है तो अवॉइड करेंगे फ्रेश एंट्री, नहीं लिया है तो नीचे आने का वेट करेंगे एंड <laughs> एवरेज करने के लिए। दोबारा से मार्केट लेवल पे आया। अब देखते हैं डाटा फिर से 11:15 पे डाटा देखते हैं क्या कुछ चेंज हुआ। 11:15 पे सपोर्ट की शिफ्टिंग हो चुकी है, रेजिस्टेंस में कोई खास बदलाव है नहीं, रेजिस्टेंस थोड़ा सा वीकनेस दिखा रहा है, मार्केट बुलिश हो रहा है। तब यहाँ से दोबारा एंट्री, अगर ऐसे ले लिया है तो दोबारा एंट्री, नहीं लिया है तो कंटिन्यू करना है बस। अभी भी उसी लेवल के आसपास है। क्या किसी को दोबारा मौका दिया इसने? 11:18 पे एक बार फिर से डाटा देखेंगे, 3 मिनट डाटा वही चल रहा है, थोड़े थोड़े इंक्रीज हो रहे हैं, ऊपर सपोर्ट शिफ्ट हो चुका है, रेजिस्टेंस वीकनेस बना रहा है, जाना चाहिए ऊपर, टारगेट के पास पहुंचने वाला है। यहाँ पे टारगेट बुक होता है। क्या यहाँ से पुट ले सकते हैं, क्या यहाँ से कॉल का प्लान करना चाहिए? टाइम क्या हुआ है, टाइम हुआ है 11:39 1139 को डाटा देखते हैं। 1139 पे डाटा दिख रहा है 75% हो गया है। वीकनेस जहां तक है उसके आधे रास्ते जाती है, लेकिन सपोर्ट साइड से कुछ ज़्यादा ही प्रेशर है, तो ये मे भी 800 तक चली जाए, लेकिन यहाँ पे हम लोग कॉल का ट्रेड नहीं करेंगे। अगर करना भी है फिर भी अगर करना भी है तो यहाँ जाके रिट्रेसमेंट चाहिए होगी, ये ऊपर जाके रिट्रेसमेंट जाएगी तभी देखेंगे। अभी के लिए 800 का लेवल ड्रॉ कर लेते हैं, 828 हैंडल प्ले करते हैं। पुट का तो कोई सवाल ही नहीं बनता है, पुट तो लेंगे ही नहीं। नीचे आएगा कॉल लेंगे, बस यही प्लान है। नीचे आने की कोशिश कर रहा है, लेवल पे आएगा तो कॉल लेंगे, नहीं आएगा तो नहीं लेंगे। यहाँ पे आया, यह है बारह बज के पैंतालीस मिनट पे। डाटा एक बार देख लेते हैं, 12:45 PM, 12:45 PM में क्या है मार्केट 750 के सपोर्ट पे है, 750 के सपोर्ट पे है, हमारा सपोर्ट है 700 पे, लेकिन वीकनेस टॉप पे है, तो ये ट्रेड बनता है। उस टाइम में भी बनता था, अभी भी बनता है। वीकनेस है सपोर्ट में, मार्केट को जाना चाहिए 750 के रेजिस्टेंस पे, लेकिन एक बार ऑलरेडी जा चुका है तो थोड़ा सा कम क्वांटिटी रखेंगे। प्ले करते हैं, डाटा अपने फेवर में है तो ट्रेड लिया है, यहाँ लेवल पे आया था तो लिया। अब चलने देखते हैं ये टारगेट तक जाता है या नहीं, टारगेट तक पहुंचने वाला है, टारगेट पे पहुंचता तो बुक कर लेंगे। अब चाहो तो यहाँ पे भी बुक कर सकते हो, लेकिन हम लोग को प्रॉपर टारगेट लेने का आदत है तो प्रॉपर टारगेट तक वेट करेंगे। अब यहाँ पे फाइनली हमारा टारगेट आया, ये टारगेट आया, थोड़ा सा नीचे रह गया, एक पॉइंट का, एक दो पॉइंट का नीचे रह गया। यहाँ पे नहीं किया तो यहाँ पे कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। फिर से नीचे आएगी तो कॉल के बारे में सोचेंगे कि जिस तरह से शिफ्टिंग हुई है उसके बेसिस पे। दो बज के छः मिनट, हालांकि अब हमारा ट्रेडिंग टाइम से बाहर जा रहा है ये। दो बज के छः मिनट में मार्केट फिर से 750 के सपोर्ट पे है, नीचे वाला स्ट्राइक प्राइस अभी भी बुलिश ही है, फ्लैट हो गया इनफैक्ट, ये ज़्यादा बुलिश तो नहीं है। सपोर्ट साइड से कोई प्रेशर है नहीं, 700 के सपोर्ट से कॉल बनता था फिर से। अब देखिए यहाँ पे दिक्कत क्या होती है, मल्टीपल टाइम्स इस लेवल को टेस्ट करने के बाद, यहाँ पे पीछे भी हुआ था, इसने ब्रेक करा है, ब्रेक करके ऊपर जाके क्लोज नहीं करा, नहीं तो फिर से कॉल का प्लान करते। ब्रेक करके नीचे से रिटेस्ट करा है तो पुट का ट्रेड बनाता है, लेकिन हम लोग पुट का ट्रेड लेंगे नहीं। यहाँ पे डाटा बुलिश है, अगर ऊपर क्लोज रहता तो लेते हैं। फिर से यहाँ पे रिट्रेसमेंट आई है दो बज के अठारह मिनट पे, मार्केट नीचे जाने का इंडिकेशन दिखा रहा है। दो बज के अठारह मिनट पे क्या हो रहा है, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा राइटिंग शुरू हुआ है। तो भी बोलते हैं वाई चेंज इंडिकेट नहीं करता है मार्केट बेरिश बुलिश होने का। यहाँ देखिए क्लियरली दिखा रहा है कि अब मार्केट 700 से नीचे जाने के लिए तैयार है, 700 से नीचे जाने के लिए मार्केट यहाँ पे तैयार होती हुई दिख रही है। तो क्या पुट ले लें? नहीं। पुट क्यों नहीं लेंगे? पुट लेने के लिए क्या क्या वजह चाहिए हम लोगों को? ये स्ट्रांग होता हुआ दिखना चाहिए। कैसे होगा? तो इसके परसेंटेज डिक्रीजिंग हो गए, इसके परसेंटेज डिक्रीजिंग हो गए। यहाँ पे सपोर्ट साइड में डाउन साइड वीकनेस चाहिए, उसके लिए इसके परसेंटेज इंक्रीजिंग, इसके परसेंटेज इंक्रीजिंग चाहिए। अगर ये कंडीशन मैच हो रहा है तो ट्रेड लेंगे। हालांकि दो बीस हो चुके हैं तो वैसे भी ट्रेड नहीं करना चाहिए। पहला देखते हैं क्या सपोर्ट स्ट्रॉन्ग बन रहा है 700 पे। उसके लिए क्या देखना चाहिए था हम लोगों को, वॉल्यूम डिक्रीजिंग, थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है। यहाँ पे ओ आई चेंज डिक्रीजिंग चाहिए, ओ आई चेंज डिक्रीज हुआ है तो सपोर्ट तो रेजिस्टेंस तो स्ट्रॉन्ग हो रहा है। क्या सपोर्ट नीचे वीकनेस बना रहा है? तो तीनों डिक्रीजिंग नहीं बना रहा है, ये अभी इंक्रीजिंग चाहिए था वो नहीं बना रहा है, तो सपोर्ट स्ट्रॉन्ग। मैक्सिमम मार्केट नीचे गया अभी तो कहाँ तक, जहाँ पे सपोर्ट है।
<coughs> इस लेवल पे हमारा सपोर्ट है, यहाँ तक मार्केट आ सकता है, लेकिन ये रिस्क खतरों से भरा हुआ गेम है। सिर्फ 700 का स्ट्राइक प्राइस बेरिश हो रहा है थोड़ा सा, उसके बेसिस पे हम लोग ये ट्रेड नहीं करेंगे और टाइम भी साथ नहीं दे रही है। अब मार्केट अगर मूव करती है तो काफ़ी वायलेट मूव कर लेती है, ठीक है, इसके कारण से यहाँ पे ट्रेड अवॉइड करेंगे। हुआ क्या पूरे दिन में, तो ये ट्रेड और ये ट्रेड, इन दोनों ट्रेड का मकसद यही था कि नीचे तक आएगी तो एवरेजिंग कर लेंगे, क्योंकि मार्केट काफ़ी बुलिश दिख रही है थी, तो ऐसा ना हो कि मार्केट ऊपर चली जाए और हम लोग देखते रह जाएं, इसलिए स्मॉल क्वांटिटी में ये दो ट्रेड करे गए हैं। अगर आप चाहो तो इन दोनों को एसएल में काउंट कर लो, फिर दोबारा एंट्री में कर लेना, तो एक एसएल एक टारगेट इसमें बन जाएंगे, इसमें एक एसएल यहाँ पे एक टारगेट ये बन जाएगा और एक टारगेट ये बना है यहाँ तक। तो एक दो तीन, तीन टारगेट बने हैं और दो एसएल बने हैं, दो एसएल बने हैं। लेकिन दो एसएल में भी रिस्क पता था कि क्वांटिटी कम रखनी है, कम क्वांटिटी से ही ट्रेड करनी है और नीचे अगर गलती से आया तो proper trade proper quantity execute करना है वहाँ। अब जाते जाते क्रूड ऑयल का एक बार एनालिसिस देख लेते हैं। क्रूड ऑयल, हालांकि क्रूड ऑयल की फ्यूचर्स और ऑप्शंस मैच नहीं करेंगे शायद, अभी दो दिन नहीं हुए हैं। ट्रेड ट्वेंटी चल रहा है, क्यों चल रहा है? क्योंकि इसमें जो डाटा आ रहे हैं वो दिसंबर एक्सपायरी के है, ये नवंबर एक्सपायरी की है, जिसकी एक्सपायरी आज है, इसकी एक्सपायरी आज है, और हम लोगों के पास जो ऑप्शन चेंज चल रहा है वो दिसंबर सीरीज का है। दो दिन पहले टू डेज प्रायर होता है ऑप्शंस की एक्सपायरी, जिसके कारण से ऑप्शन और फ्यूचर्स में दो दिन का डिफरेंस आता है। इसको हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो क्रूड ऑयल चलेंगे दूसरे हफ्ते का, ये वाला है अपने दिसंबर का फिफ्टी एट ट्वेंटी, फिफ्टी एट ट्वेंटी चल रहा है। अब थोड़ा सा डाटा एनालिसिस करके देखने की कोशिश करते हैं क्या क्या हो सकता है। रेजिस्टेंस अगर देखें, पहली बात टॉप से शिफ्ट हुआ है दो ढाई बजे के आसपास। सपोर्ट देखें तो नौ तीस नौ चालीस पे शिफ्ट हुआ है बॉटम से, तो रेजिस्टेंस ऊपर से कहीं आया, सपोर्ट नीचे से कहीं गया नाइन फोर्टी पे। दोनों अब क्या कर रहे हैं, फिफ्टी एट हंड्रेड पे बैठे हुए हैं, फिफ्टी एट हंड्रेड पे बैठे हुए हैं। उसमें भी थोड़ा सा बेरिश प्रेशर ज्यादा दिखेगा इन नंबर्स को कंपेयर करें तो। फिफ्टी एट हंड्रेड के रेजिस्टेंस से पुट, फिफ्टी एट हंड्रेड के सपोर्ट से कॉल और फिफ्टी सेवन फिफ्टी के सपोर्ट से सेफ वाला कॉल, यही अभी दिख रहा है। फिफ्टी एट हंड्रेड का रेजिस्टेंस क्या है, फिफ्टी एट हंड्रेड का फिफ्टी एट ट्वेंटी नाइन, जहाँ पे अभी अभी मार्केट था, ये अभी अभी यहाँ पे मार्केट था, यहाँ से यहाँ आना चाहिए, यहाँ से फिर ये ऊपर जाना चाहिए। जैसा डाटा अभी तक बना हुआ है उस हिसाब से तो यही चल रहा है, ठीक है जी। सपोर्ट रेजिस्टेंस एक ही जगह पे है, रेजिस्टेंस टॉप से शिफ्ट हुआ है, मार्केट में थोड़ा सा बेरिश प्रेशर है और ये नाइन फोर्टी पे हुआ है। अगर स्टॉक्स या इंडेक्स का रहता तो नाइन थर्टी नाइन पे भी अच्छा खासा हम लोग रिस्पॉन्स लेते, लेकिन ये एम सी एक्स है तो ये आफ्टरनून में ही चलते हैं और चार बजे के बाद जो शिफ्टिंग होती है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है इसमें, ठीक ठीक है जी। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। शाम को एवरी डे फ्री में वेबिनार होता है, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने का लिंक आपको AOC के वेबसाइट पे मिल जाएगा। होम पेज पे अगर जाएंगे आप AOC के तो वहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट लिंक्स पे व्हाट्सअप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। इन पे आप ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सअप या टेलीग्राम पे, वहाँ पे लिंक शेयर किया जाता है, ठीक है जी। चलिए आप शाम को मिलेंगे हम लोग।